तो अभी मैं खड़ा हुआ हूँ Chogle industry private limited arena showroom है इनका, ये मड़गांव में पड़ता है। तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है brezza से रिलेटेड। brezza VXI का मैं इसमें एक डिटेल रिव्यू करने वाला हूँ, जिसमें देखेंगे क्या-क्या फीचर्स इसमें आपको मिल रहे हैं और क्या-क्या चीज़ें आपको इसमें नहीं मिल रही टॉप वेरिएंट से अगर हम कंपेयर करते हैं इसके तो। तो चलो पहले वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं brezza VXI कैसी है अंदर से भी। तो अगर फ्रंट मैं इसका देखूँ तो इसका फ्रंट इस बार थोड़ा सा जानदार हो गया है और जो इसकी फ्रंट ग्रिल है वो भी काफ़ी पहले से चेंज कर दी गई है। फ्रंट ग्रिल में आपको क्रोम्स मिल जाएंगे लगे हुए, बीच में सुजुकी का लोगो और कुछ इस तरह का फ्रंट इसमें आपको देखने को मिलेगा। फॉग लैंप इसमें आपको मिल रहे हैं, क्रोम लगी हुई है चारों तरफ उसके भी, तो क्रोम के साथ में फॉग लैंप आपको देखने में मिलेगा। प्रोजेक्टर हेडलैम्प इसमें आपको मिल रहे हैं। इंजन की बात करें तो वही इसमें 1.5 लीटर इंजन मिल जाता है। तो अगर हम बात करते हैं इसके टायर की, तो इसमें आपको स्टील व्हील के साथ में, तो इसमें आपको एलोय नहीं मिलेंगे, इसमें आपको जो है स्टील व्हील मिलने को मिलेगा। व्हील क्लैडिंग इसमें आपको मिल रही है और साइड डोर क्लैडिंग वगैरह भी आपको इसमें देखने को मिलेगी। साथ ही इसमें आपको जो टर्न इंडिकेटर है वो ORVM के साथ में मिलेगा। अब चलते हैं धीरे इसके रियर लुक पे। सबसे अच्छी चीज़ है इसमें ना शार्क फिन एंटीना भी आपको मिल रहा है। और पीछे अगर हम देखते हैं तो इसमें आपको मिल रहे हैं चार सेंसर बम्पर में। बम्पर इसका आपको ब्लैक मिल रहा है, स्मार्ट हाइब्रिड इंजन के साथ में ही आती है। और जो पीछे का इसका रियर लुक है वो बहुत ही प्यारा लग रहा है। जो ये इसकी टेल लैंप है जो उनके आगे को थोड़ा सा बढ़ाया गया है, उसका लुक बहुत ही प्यारा आता है। और बीच में इसमें आपको मिल जाएगा बड़ा सा लिखा हुआ brezza. रियर डिफॉगर इसमें आपको मिल जाते हैं, वाइपर नहीं मिल रहा है पीछे इसमें। तो रियर लुक में पिछली जो brezza थी पुरानी उससे भी काफ़ी डिफरेंट किया गया है इसमें। टेल लैंप भी इसका चेंज किया गया है और थोड़ा सा पीछे का लुक जो है वो भी चेंज किया गया है। तो ये एक तरह से मतलब पीछे से लुक है, दूर से अगर आप देखो तो रेंज रोवर जैसा आपको देखने में लगेगा। अभी चलते हैं इसके एक बार अंदर, अंदर की तरफ देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं इसमें, क्या-क्या मिल रहा है हमें और क्या-क्या नहीं मिल रहा।
तो इसमें आपको चारों पावर विंडो, सेंट्रल लॉकिंग वगैरह सारा कुछ यहाँ पे मिल जाता है। इधर की तरफ आए तो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं इसमें लाइट्स को एडजस्ट करने का सारा सिस्टम यहाँ पे मिल जाता है। की स्टार्टिंग इसमें आपको मिलेगी, पुश स्टार्ट बटन इसमें आपको नहीं मिलने वाला है। क्लस्टर मीटर की बात करें तो कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलने वाला है इसमें। और इसमें आपको मिलेगा सेवन इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम। और एसी की अगर हम देखते हैं तो ऑटो एसी इसमें आपको मिल रहा है, तो ऑटो क्लाइमेट के साथ में आपको मिल रही है। यहाँ पे आपको ये काफ़ी अच्छा स्पेस मिल रहा है। ये है मैनुअल में, एक ट्वेल्व वी वोल्ट का पोर्ट वहाँ पे मिल रहा है और एक यूएसबी पोर्ट भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जो डैशबोर्ड है वो सिंगल टोन आपको इसमें मिल रहा है, मोनोटोन। और यहाँ पे एक बड़ी अच्छी क्रोम लगी हुई है जो यहाँ से स्टार्ट हो जाती है और ये लग के जा रही है इस तरह से। तो ये वाली क्रोम एक अलग ही लुक दे रही है इसके डैशबोर्ड को और इंटीरियर को। चार स्पीकर नीचे डोर में आपको मिल जाएंगे, चारों डोर में। और अगर स्पेस की बात करें तो स्पेसियस काफ़ी है ये गाड़ी, सीट्स भी काफ़ी कंफर्टेबल हैं इसकी अगर आप देखो तो। अगर हम हेड स्पेस की बात करते हैं तो हेड स्पेस काफ़ी अच्छा मिल रहा है और साथ में लेग स्पेस भी काफ़ी बढ़िया मिल रहा है इसका, इस गाड़ी के अंदर। इस तरह का कुछ आपको मिल रहा है इसमें। स्टीयरिंग बहुत ही प्यारा सा लग रहा है और उसमें आपको मिल जाएंगे इधर की तरफ सारे म्यूजिक सिस्टम, नीचे ब्लूटूथ के आपको कॉल डिस्कनेक्ट कनेक्ट के सिस्टम आपको मिल जाते हैं। क्रूज कंट्रोल इसमें आपको नहीं मिलेंगे देखने के लिए, जो क्रूज कंट्रोल है वो इसके टॉप वेरिएंट में आपको देखने को मिलेंगे। सनरूफ भी इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगी, तो सनरूफ आपको इसके टॉप वेरिएंट ZXI में मिल जाएगी। और ये इसका पीछे का रियर लुक, रियर सीट है। रियर सीट में आपको हेडरेस्ट मिल रहे हैं। इधर की तरफ मिल जाता है आपको इसमें ग्लव बॉक्स, तो काफ़ी बड़ा ग्लव बॉक्स आपको इसमें एक मिल रहा है ये इधर की साइड। क्लस्टर मीटर में आपको यहाँ पे ट्रिप वगैरह, टेम्परेचर वगैरह, ऑलमोस्ट काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। बीच में वॉच वगैरह भी यहाँ पे आपको इसमें मिल जाएगी। प्लस आपको डोर इंडिकेटर भी यहाँ पे मिलेगा, कौन सा डोर ओपन है नहीं है। और साथ ही इसमें आपको यहाँ पे फ्यूल वार्निंग वगैरह सारा कुछ आपको इसके यहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे अभी इसमें फ्यूल कम है तो वार्निंग आपको यहाँ पे लिखी हुई आ रही है जो इसका टच स्क्रीन है उसके ऊपर। और जो इसमें IRVM है वो थोड़ा आपको छोटा मिलेगा, नॉर्मल वाला बिल्कुल एकदम सिंपल, वो आपको देखने को मिलेगा। रियर सीट पे भी स्पेस ठीक मिल रहा है, अच्छा मिल रहा है। यहाँ पे एक आपको हुक मिल जाएगा बैग वगैरह लगाने के लिए। रियर एसी वेंट आपको इसमें मिल जाते हैं। ये वाली सीट I think ज़्यादा पीछे कर रखी है, मगर जो इसकी सीट की विड्थ है, जो चौड़ाई है, वो काफ़ी अच्छी है। तो मतलब रियर में स्पेस काफ़ी अच्छा मिल रहा है इस गाड़ी के आपको। और इसमें आपको नहीं मिलेगा तो पीछे ट्रे नहीं मिलेगा। बाकी एक बार खोल के देखते हैं पीछे से भी।
बाकी हेड स्पेस वगैरह और लेग स्पेस वगैरह अगर रियर में हम बात करते हैं तो काफ़ी अच्छा मिल जाएगा आपको। साथ ही इसमें जो आपको मिल रही है तो इसमें आपको मिल रही है एडजस्टेबल सीट, ये देखिए। तो हाइट इसकी आप एडजस्ट करते कर सकते हो ड्राइवर साइड सीट की अपने अकॉर्डिंगली, जैसे भी आपको रखनी है उसके हिसाब से। तो काफ़ी बढ़िया इंटीरियर लगा मुझे इसका और ऑलमोस्ट फीचर्स काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं। तो अगर बूट की बात करें तो बूट तो इसमें भाई काफ़ी बड़ा मिल रहा है आपको, बड़े आराम से इतना बड़ा बूट मिल रहा है। इधर की तरफ आपको बूट में लगेज हुक मिल जाएंगे और बूट लाइट ने आपको इसमें नहीं मिलेगी। तो इस सेगमेंट में ये गाड़ी दमदार तो है, जो इसका लुक है ना वो दूर से ही लोगों को लुभा लेता है। मतलब अगर बात करो ना रियर लुक की तो शानदार है, पीछे से मतलब रेंज रोवर जैसी दिखती है। और फ्रंट लुक की बात करें तो फ्रंट लुक भी इसका मतलब मस्त बनाया है। तो ये दमदार तो रहेगी खैर इस सेगमेंट में, अच्छी टक्कर देगी ये अपने Competitors को, दूसरी गाड़ियों को इस सेगमेंट के अंदर। सो गाइज ये थी brezza VXI और 2022 जो अभी नया इसका मॉडल आया है। और अगर VXI के हम प्राइस की बात करें तो एक्स शोरूम प्राइस इसका पड़ता है आपका नाइन लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास पड़ेगा ex showroom price. On road price पे जाएंगे तो सब स्टेट के डिफरेंट होंगे। सो होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और जितने भी इसमें फीचर्स थे काफ़ी अच्छे फीचर लगे और मुझे एक वैल्यू फॉर मनी भी लगी ये कार, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। बहुत सारे फीचर्स हैं जो मिल रहे हैं, छोटे मोटे फीचर्स इसमें बस आपको आ, कट किए गए हैं जो टॉप वेरिएंट है उसके अकॉर्डिंग। तो होप करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करके बताना। थोड़े पसीने आ रखे हैं क्योंकि इसके अंदर <laughs> एसी वगैरह नहीं चल रहा था, थोड़ा धूप भी है और ह्यूमिडिटी आज काफ़ी हाई हो रखी है गोवा के अंदर, तो इसलिए थोड़ा पसीने तो निकल गए, पर चलो कोई नहीं। फिलहाल आपको ये गाड़ी मैंने पूरी दिखा दी है और अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक शेयर कमेंट करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.